अगर किसी व्यक्ति के पास भारतीय सिक्के हों और वो ऐसे सिक्के हों जिनके दिखावट में यानी कि अपीयरेंस में या उनके साइज़ में या उनके कंपोजिशन में बदलाव किया गया हो, और जब से उस व्यक्ति के पोजीशन में वो सिक्के हों तब से उसे पता हो कि ये सिक्के ऐसे सिक्के हैं जिनमें बदलाव किया गया है, और उसे ये भी पता है कि ऐसे सिक्कों के द्वारा किसी को फ्रॉड किया जा सकता है, किसी के साथ जुर्म किया जा सकता है, जो है किसी को डिसीव किया जा सकता है, तो ये उस व्यक्ति को जानकारी हो और उसके पोजीशन में अगर अगर ऐसे सिक्के हैं जो भारतीय सिक्के हैं जिनकी शेप साइज कंपोजिशन बदला गया है, तो ये कानूनन जुर्म है और भारतीय दंड संहिता के सेक्शन 253 के अनुसार उस व्यक्ति को पाँच साल तक की सजा और जुर्माने का प्रावधान है। सीआरपीसी की शेड्यूल के हिसाब से अगर बात करें तो ऐसे जो जुर्म है वो कोग्निजेबल है, नॉन बेलेबल है और मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास के द्वारा ऐसे जो है मामले ट्राई किए जाते हैं।